Good morning third year. आज जो टॉपिक लेंगे वो है कॉम्पटन प्रभाव या COMPTON EFFECT। तो ए एच कॉम्पटन ने सन 1923 में प्रकाश के पार्टिकल नेचर के पक्ष में एक और प्रमाण दिया। उन्होंने बताया कि जब एक वर्णी एक्स रेज यानी कि मोनोक्रोमैटिक एक्स रेज ग्रेफाइट के सैंपल से टकराती है तो ग्रेफाइट में से एक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो जाता है और विवर्तित या प्रकीर्णित एक्स रेज की तरंग दैर्ध्य अधिक हो जाती है। यहाँ हम इसको इस तरह से भी कह सकते हैं कि उत्सर्जित एक्स रेज की ऊर्जा आपतित की तुलना में, आपतित किरणों की तुलना में कम हो जाती है। इसे COMPTON प्रभाव कहते हैं। यहाँ हम कह सकते हैं किसी भी वस्तु की सतह से टकराकर एक इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन के साथ एक्सरेज का कम ऊर्जा अर्थात अधिक तरंग दैर्ध्य वाली एक्सरेज में परिवर्तित हो जाना COMPTON EFFECT कहलाता है। If monochromatic X-rays are allowed to hit a material of low atomic weight, example graphite, one electron is emitted and scattered X-rays contain radiation of higher wavelength. तो ये तो है कॉम्पटन का प्रभाव। अब हमें इसको डिराइव करना है कि जो वेवलेंथ में जो कमी आ रही है, वेवलेंथ में जो विस्थापन हो रहा है यानी कि डेल्टा लैम्डा, उसकी वैल्यू को निकालना है। तो देखिए पहले इस डायग्राम को समझिए। तो इस डायग्राम में देखिए ये बीच में ये क्या है, इलेक्ट्रॉन है। कैसा इलेक्ट्रॉन है? जो कि रेस्टिंग स्टेज में, विश्राम अवस्था में है। और चूँकि विश्राम अवस्था में इसलिए इसकी एनर्जी को हम ई नॉट से शो कर रहे हैं और E naught is equal to M naught C square, ये रहा एम नॉट सी स्क्वायर। और मोमेंटम चूँकि रेस्टिंग अवस्था में इसलिए मोमेंटम की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। अब देखिए, अब इस प्रभाव को समझने के लिए माना कि एक फोटॉन जिसकी ऊर्जा एच न्यू है, देखिए फोटॉन, ये आपतित एक्सरेज आ गया, ये, ये जो फोटॉन है जिसकी ऊर्जा लिखी है एच न्यू है और संवेग मोमेंटम है एच न्यू अपॉन सी।
देखिए ये एच न्यू अपॉन सी कैसे आया? पी जो कि मोमेंटम है वो इज इक्वल टू होता है एच अपॉन लैम्डा, और लैम्डा की जगह हम क्या लिख सकते हैं? सी अपॉन न्यू। क्यों? क्योंकि सी इज इक्वल टू होता है देखिए न्यू लैम्डा, तो लैम्डा की जगह हम क्या लिख सकते हैं? सी अपॉन न्यू लिख सकते हैं। तो लैम्डा की जगह आप सी अपॉन न्यू लिखोगे तो पी की वैल्यू क्या आ जाएगी? यहाँ पे आप लिखिए, देखिए तो हमने लिख दिया P is equal to H और लैम्डा की जगह पर हम क्या लिखेंगे? सी अपॉन न्यू। तो मोमेंटम की वैल्यू क्या आ गई? H nu upon C. तो एक फोटॉन जिसकी की ऊर्जा एच न्यू है एंड मोमेंटम है एच न्यू अपॉन सी, ये एम नॉट द्रव्यमान मास वाले इलेक्ट्रॉन से आकर टकराता है। देखिए ये आके हिट कर रहा है और कोलिजन के बाद फोटॉन एक्स एक्सिस से थीटा एंगल का कोण बनाता हुआ देखिए इधर निकल गया। अब देखिए इलेक्ट्रॉन का हमने मान लिया है प्रारंभिक संवेग ज़ीरो है, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा भी हमने मान ली है एम नॉट सी स्क्वायर है। अब टक्कर के बाद इलेक्ट्रॉन कुछ ऊर्जा ग्रहण कर लेगा। ये जो आके आप एक्सरेज आके फोटोन आके जब इस पे टकराया तो इलेक्ट्रॉन ने कुछ ऊर्जा ग्रहण कर ली। अब जो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा है वो क्या हो गई? एम सी स्क्वायर, और मोमेंटम चूँकि इलेक्ट्रॉन भी इस दिशा में चला गया तो मोमेंटम क्या हो गया? एम वी। अब देखिए जो इलेक्ट्रॉन है वो एक्स एक्सिस से फाई कोण बनाता हुआ निकल जाता है। अब कॉम्पटन ने ये बताया कि ये जो फोटॉन और इलेक्ट्रॉन के बीच में जो टक्कर है वो पूरी तरह से इलास्टिक है, यानी कि प्रत्यास्थ है। तो प्रत्यास्थ मानते हुए हम एनर्जी कंजर्वेशन यानी कि ऊर्जा संरक्षण तथा मोमेंटम कंजर्वेशन के नियम का उपयोग करेंगे और फिर हम तरंग दैर्ध्य में विस्थापन यानी कि डेल्टा लैम्डा को कैलकुलेट करेंगे। तो ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुसार यानी कि law of conservation of energy के अनुसार हम क्या करें, टक्कर के पहले टोटल ऊर्जा देखें। तो टक्कर के पहले देखिए टोटल ऊर्जा क्या है, ये तो फोटॉन की रही एच न्यू, और जो रेस्टिंग अवस्था में इलेक्ट्रॉन है वो है एम नॉट सी स्क्वायर। और टक्कर के बाद कुल ऊर्जा कितनी हो गई, इधर हो गई फोटॉन की एच न्यू डैश और इधर हो गई इलेक्ट्रॉन की एम सी स्क्वायर। तो वही हमने लिखा है, क्योंकि ऊर्जा संरक्षण का नियम के अनुसार क्या हुआ, टक्कर के पहले की ऊर्जा और टक्कर के बाद की ऊर्जा दोनों समान होगी। तो हमने लिख दिया टक्कर के पहले H nu plus M naught C square और इधर हो गया H nu dash plus M C square, ये हो गया टक्कर के बाद की ऊर्जा।
अब संवेग संरक्षण के नियम देखेंगे। चूँकि मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए हमें जब हम एडिशन करेंगे तो हमें दिशा को भी देखना होगा, डायरेक्शन को भी देखना होगा। यानी कि हमें दोनों कंपोनेंट निकालने पड़ेंगे, एक्स कंपोनेंट और वाई कंपोनेंट निकालने पड़ेंगे। तो उसके लिए आप देखिए, इस डायग्राम को समझिए। जो फोटॉन है वो थीटा एंगल बनाता हुआ निकलता है और जो इलेक्ट्रॉन है वो फाई एंगल बनाता हुआ निकलता है। जो मोमेंटम है फोटॉन का वो है h nu dash upon c after collision. Photon का मोमेंटम है h nu dash upon c. बस आप ये याद रखिएगा, जो बेस है, आधार है, उसके साथ आपको कॉस जोड़ना है और जो लंब है, परपेंडिकुलर है, उसके साथ आपको साइन जोड़ना है। तो देखिए अब करते हैं हम, चूँकि ये परपेंडिकुलर है, ये ये परपेंडिकुलर है और ये हम मोमेंटम ले रहे हैं, किसका मोमेंटम हम ले रहे हैं, ये फोटॉन का, स्कैटर्ड फोटॉन का। तो इसका वाई डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा वो होगा h nu dash upon c. H nu dash upon c तो मोमेंटम था ही, साथ में क्या जुड़ेगा, हमने कहा जो परपेंडिकुलर उसके साथ हमको साइन जोड़ना है, तो साइन और एंगल क्या है, साइन थीटा। उस तरह से बेस के लिए क्या हो जाएगा, बेस के लिए again h nu dash upon c और साथ में क्या जुड़ेगा, कॉस, और उसके साथ हो जाएगा थीटा। तो ये तो हो गया फोटॉन के लिए। अब नीचे हम इलेक्ट्रॉन का ले लें तो इलेक्ट्रॉन के लिए जो मोमेंटम है वो एम वी है, तो बेस के लिए कॉस जुड़ेगा तो क्या होगा, एम वी और कॉस के साथ जो क्या एंगल आ जाएगा, फाई, और परपेंडिकुलर के लिए एम वी साइन फाई होगा, लेकिन चूंकि ये ओरिजिन से ऑपोजिट डायरेक्शन में है, नीचे की तरफ है, इसलिए विथ माइनस साइन, तो minus m v sine phi. तो ये दोनों कंपोनेंट हो गए। अब देखिए अलोंग एक्स एक्सिस, अब हम मोमेंटम के लिए निकाल रहे हैं, तो एक्स एक्सिस के अलोंग आप देखिए शुरुआत में जो फोटॉन था उसका momentum h nu upon c और प्लस इलेक्ट्रॉन का मोमेंटम ज़ीरो। अब टकराने के बाद क्या हो जाएगा, h nu dash upon c cos theta, ये तो हो गया आपके एक्स डायरेक्शन में, किसके लिए, फोटॉन के लिए। अब एक्स, एक्स डायरेक्शन में जो इलेक्ट्रॉन के लिए क्या हो जाएगा, आपने एक्स डायरेक्शन में निकाला है, ये देखिए इस डायरेक्शन में क्या निकाला है, एम वी कॉस फाई, ये equation number two. Now along y axis, y axis पे देखें तो टकराने से पहले तो इधर मोमेंटम हो गया ज़ीरो और इधर क्या हो गया h nu dash upon c sine theta और इधर इलेक्ट्रॉन के लिए हो गया माइनस साइन के साथ एम वी साइन फाई। अब इस इक्वेशन नंबर थ्री को इधर रीअरेंज कर लिया, माइनस साइन वाले को इस तरफ लेकर आए हैं अगर, तो क्या हो गया m v sine phi is equal to h nu dash upon c sine theta. या सी को हम इधर ले जाएं तो क्या हो जाएगा m v c sine phi is equal to h nu dash sine theta, equation number four.
तो इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री हमने मोमेंटम के लिए निकाला, इक्वेशन नंबर वन हमने एनर्जी के लिए निकाला। अब इक्वेशन नंबर थ्री को हमने रीअरेंज कर लिया और इक्वेशन नंबर फोर बन गया। अब इक्वेशन नंबर टू को भी रीअरेंज करेंगे। तो इक्वेशन नंबर टू को आपने, आप कैसे लिख सकते हो? देखिए ये रहा इक्वेशन नंबर टू, जिसको हमने क्या लिखा, एम वी कॉस फाई, यानी कि M V cos phi is equal to H nu upon C और माइनस साइन के साथ ये लिया H nu dash upon C cos theta. अब ये सी अगर हम एलसीएम में ले लें और इस तरफ ले आए तो M V C cos phi, और फिर यहाँ से एच कॉमन ले लें तो यहाँ जो यहाँ पर हो जाएगा न्यू और ये हो जाएगा न्यू डैश कॉस थीटा। तो इक्वेशन नंबर फाइव। तो इक्वेशन नंबर फोर और फाइव कैसे आ गया? संवेग वाले या मोमेंटम वाले को रीअरेंज करके इक्वेशन नंबर फोर और फाइव आ गया। अब हमने करा equation number four square plus equation number five का स्क्वायर। अब पहले हम लेफ्ट हैंड साइड देखते हैं। तो इक्वेशन नंबर फोर में जो था उसको हमने स्क्वायर करा तो क्या आ जाएगा, M square V square C square sine square phi. Equation number five में जो लेफ्ट हैंड साइड है उसको हमने करा M square V square C square cos square phi is equal to. अब राइट हैंड साइड आ जाए तो राइट हैंड साइड में इक्वेशन नंबर फोर में जो है उसको स्क्वायर करेंगे तो H square nu dash square sine square theta, और इक्वेशन नंबर फाइव में जिसको स्क्वायर करा तो एच स्क्वायर और था nu minus nu dash cos theta, इसके को भी हम स्क्वायर कर लिया। अब इस लेफ्ट हैंड साइड में से M, M square V square C square common ले लिया तो अंदर आ गया sine square phi plus cos square phi, और इधर राइट हैंड साइड में से एच स्क्वायर हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ से तो आ गया nu dash square sine square theta, और ये एच स्क्वायर फिर कॉमन हो गया तो ये हो गया nu minus nu dash cos theta का स्क्वायर। अब ये sine square phi plus cos square phi is equal to one, तो लेफ्ट हैंड साइड मेरे पास बचा M square V square C square multiply by one. अब इधर देखिए, इधर एच स्क्वायर हमने कॉमन ले रखा है तो एच स्क्वायर ये कॉमन है और ये हमने एज इट इज़ लिख दिया nu dash square sine square theta. अब ये ए माइनस बी का स्क्वायर है तो ए माइनस बी का स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square minus two A B. तो इसको भी इस तरह से करें तो nu square plus nu dash square cos square theta minus two nu nu dash cos theta, ये हो गया, ब्रैकेट खोल गया हमने स्क्वायर को, जो ए माइनस बी का स्क्वायर है उसको इस रूप में लिख लिया। अब देखिए ये और इसको लिया, इसमें से न्यू डैश स्क्वायर को हमने कॉमन ले लिया तो अंदर आ गया sine square theta plus cos square theta plus ये रहा nu nu square minus two nu nu dash cos theta. अब इधर हो गया ये इज इक्वल टू वन, तो अंदर आ गया ये न्यू स्क्वायर हमने पहले ले लिया, बाद में ये न्यू डैश स्क्वायर ले लिया minus two nu nu dash cos theta, equation number six. तो अब तक हमने क्या करा, हमने कराया पहले ऊर्जा संरक्षण के नियम का उपयोग करा, फिर संवेग संरक्षण के नियम का उपयोग करके अलॉन्ग एक्स एक्सिस और along Y axis equation number two और थ्री निकाला। उसके बाद फोर एंड फाइव इसको सिंप्लीफाई करा। उसके बाद फोर एंड फाइव जो कि संवेग संरक्षण के नियम के अनुसार निकल कर आए थे उसको स्क्वायर करा और हमारे पास आ गया इक्वेशन नंबर सिक्स। अब हमको वापस एनर्जी कंजर्वेशन वाले नियम पर जाना पड़ेगा, उसको भी थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे और स्क्वायर करेंगे। नाउ इक्वेशन नंबर वन, देखिए इक्वेशन नंबर वन हमारे पास ये आ गया था। अब इसको हमने रीअरेंज करना है तो हमने क्या करा, एम सी स्क्वायर को एक तरफ ले लिया। देखिए यहाँ पर क्या था, M square V square C square था संवेग वाले में, तो यहाँ पर भी कुछ इसी फॉर्म में लेकर आए, तो एम सी स्क्वायर को एक तरफ ले लिया और दूसरी तरफ आ गया हमारे पास क्या, एच न्यू माइनस, ये इधर की तरफ आया तो H nu dash plus M naught C square. या यहाँ पर हमने एच कॉमन ले लिया तो एच कॉमन लिया तो nu minus nu dash M naught C square equation number seven आ गया। अब इसको स्क्वायर करें, स्क्वायर करेंगे तो एम स्क्वायर सी फोर और ये पूरे को स्क्वायर हो गया। अब ये स्क्वायर ए प्लस बी का होल स्क्वायर है तो A square plus B square plus two A B करेंगे तो ये हो गया H square nu minus nu dash का square plus M naught square C four and plus two H nu minus nu dash multiply by M naught C square. अब यहाँ पर M, M square C four is equal to H square, इसको भी खोल दीजिए, nu square plus nu dash square minus two nu nu dash plus M naught square C four plus two H nu minus nu dash M naught C square. ये आ गया क्वेश्चन नंबर एट। अभी क्वेश्चन नंबर एट तो एनर्जी कंजर्वेशन के हिसाब से हमने उसको सिंप्लीफाई करके स्क्वायर करके लेकर आए, और एक इक्वेशन नंबर सिक्स था जिसको भी हमने संवेग संरक्षण वाले इक्वेशन को दोनों को स्क्वायर करा था। अब हम इक्वेशन नंबर एट यानी कि एनर्जी वाले में से एट माइनस सिक्स करेंगे, तो इक्वेशन नंबर एट माइनस सिक्स करें तो देखिए ये सिंपली हमने equation number eight minus equation number six, equation number eight के लेफ़्ट हैंड, इक्वेशन नंबर सिक्स का लेफ़्ट हैंड, और उसी तरह से ये लिख दिया। अब इसमें देखिए ये h square nu square plus nu nu dash है, ये दोनों, और इधर भी ये माइनस साइन के साथ, इसलिए इसको हमने कैंसिल कर दिया। अब कैंसिल कर दिया, उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। यहाँ पर हमने क्या करा, इन दोनों में से एम स्क्वायर सी फोर को कॉमन ले लिया, तो यहाँ पर तो बच गया वन माइनस, अब सी फोर को कॉमन लिया है तो हम ये मान सकते हैं यहाँ पर अगर हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दें C square upon C square से, तो ये क्या हो जाएगा, सी फोर हो जाएगा। तो m square c four common हो गया, तो यहाँ पर क्या बचा, वी स्क्वायर, और नीचे क्या बचा, सी स्क्वायर। फिर ये ब्रैकेट खोला है हमने, तो minus two h square nu nu dash plus two h nu nu dash cos theta, ये आ गया, ये आ गया। फिर एम नॉट सी स्क्वायर ये हो गया, और फिर हो गया ये two h m naught c square nu minus nu dash. Now according to theory of relativity, यानी कि सापेक्षवाद सिद्धांत के अनुसार इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान, इलेक्ट्रॉन के जो मास एम है, स्मॉल एम, तथा उसके रेस्टिंग मास यानी कि विश्राम द्रव्यमान एम नॉट के बीच में ये रिलेशन होता है, इक्वेशन नंबर टेन। ना इक्वेशन नंबर टेन को हम स्क्वायर कर दें तो ये इक्वेशन आ गई। इसको थोड़ा सा रीअरेंज करें तो m naught square is equal to आ गया m square one minus v square upon c square, equation number ग्यारह। Now substitute the value from equation number eleven to equation number nine. तो नाइन में वैल्यू रख दें, किसकी वैल्यू रख देंगे हम, ये एम नॉट स्क्वायर की वैल्यू रखेंगे तो देखिए क्या आता है। तो देखिए यहाँ पर आया है हमारे पास ये इक्वेशन आई है। अब इस इक्वेशन में ये है m square one minus v square c square, तो यहाँ पर भी देखिए हमें है m square one minus v square c square, इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, एम नॉट स्क्वायर लिख सकते हैं। और यहाँ पर सी फोर है तो हमने यहाँ लिख दिया m naught c square and c four यहाँ का यहाँ आ गया, इज इक्वल टू ये जो बची हुई चीज़ें हैं उसको हमने यहाँ पर नोट डाउन कर ली। अब ये कैंसिल हो गया। अब कैंसिल होने के बाद ये जो माइनस साइन के साथ जो टर्म था उसको हम बराबर के इधर ले आए, तो क्या हो गया, two h square nu nu dash one minus cos theta is equal to two h m naught c square nu minus nu dash. Now next देखिए ये हो गया। अब हमने क्या करा, देखिए आप यहाँ पे टू से टू कैंसिल हो गया और एच से एच कैंसिल हो गया, यहाँ पर एक एच बच गया है। ये एच और ये एम नॉट, ये एच है यहाँ पर और इधर है एम नॉट सी स्क्वायर, तो एम नॉट सी स्क्वायर को इधर ले आएंगे हम, इस तरफ ले आएंगे, और जो न्यू न्यू डैश है उसको हम इधर ले जाएंगे, न्यू न्यू डैश को उधर ले जाएंगे। देखिए कैसे करा हमने, तो ये हो गया H upon M naught C square, one minus cos theta already था इधर, और न्यू न्यू डैश को इधर ले आए। इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। नाउ यहाँ से एक सी हम इधर लेकर आए तो C upon nu dash minus C upon nu, ये हो गया lambda dash minus lambda is equal to delta lambda. तो डेल्टा लैम्डा यानी कि तरंग दैर्ध्य में विस्थापन की वैल्यू क्या आ गई, H upon M naught C one minus cos theta. तो ये है COMPTON EFFECT। आज के लिए बच्चों इतना ही, नेक्स्ट टर्न पे आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you.